JS education online channel के माध्यम से मैं जितेंद्र सिंह आपके लिए लाया हूं current affair top ten MCQ, यानी कि जो करंट के मुद्दे चल रहे हैं उन पर हम प्रतिदिन रोजाना 10 क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। आपसे कितने आते हैं आप देखिएगा इस क्लास में। तो शुरू करते हैं, अपना पहला क्वेश्चन लेते हैं। प्रश्न पहला है हमारा, विश्व ब्रेल लिपि दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यानी कि विश्व ब्रेल दिवस किस वर्ष मनाया जाता है? ब्रेल लिपि के बारे में आप जानते होंगे, ये जो नेत्रहीन लोग होते हैं जिन्हें नहीं दिखाई देता, तो उनके लिए छूकर स्पर्श करके कोई भी चीज को पढ़ना और संचार व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए ये लिपि का प्रयोग किया जाता है। तो ये कौन सी तारीख में किया जाता है, मतलब कब मनाया जाता है विश्व दिवस के रूप में नेत्रहीनों को मोटिवेट करने के लिए? एक जनवरी, चार जनवरी, चार फरवरी, चार मार्च। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका चार जनवरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर आपका अगला है, एनसीसी का पूर्ण रूप क्या है? एनसीसी के बारे में आपने पढ़ा होगा, यानी कि एनसीसी का पूर्ण रूप बताना है, फुल फॉर्म बताती है नहीं है एनसीसी की। राष्ट्रीय कैडेट परिषद, राष्ट्रीय कैडेट कोर, उत्तर सांस्कृतिक सम्मेलन, राष्ट्रीय कैडेट समिति। तो इसका होता है आपका राष्ट्रीय कैडेट कोर, यानी कि एन का मतलब नेशनल, नेशनल का मतलब राष्ट्रीय, राष्ट्रीय या नेशनल कैडेट कोर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर अगला है, एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार 2024 में किसने प्राप्त किया था? तो एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार 2024 में किसने प्राप्त किया था? पहले हैं आपके प्रोफेसर बी आर कंबोज, दूसरे हैं थावर चंद्र गहलोत, चौधरी चरण सिंह और डी ऑप्शन है आपका राजमाता विजय राजे सिंधिया। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका professor B R Kamboj. Professor B R Kamboj जो हैं, जो हरियाणा की यूनिवर्सिटी है आपकी चौधरी चरण सिंह यूनि-, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, तो उसके जो है विश्वविद्यालय के ये प्रोफेसर हैं कृषि विभाग में। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपका आता है, जनवरी 2024 में राजस्थान में भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या था? यानी कि जी इसका नाम क्या था आप बता सकते हैं। ऑप्शन नंबर एक है डिजर्ट स्मार्ट 2024, डिजर्ट थंडर 2024, डिजर्ट साइक्लोन 2024 और डिजर्ट मिराज 2024। तो ये जो आपका सैन्य अभ्यास है संयुक्त राज्य अमीरात और राज, भारत के बीच जो राजस्थान में किया जा रहा है, तो इसका जो सही आंसर है डिजर्ट साइक्लोन 2024। और ये जो है आपका 1 जनवरी से आपका 15 जनवरी तक ये चलेगा। तो ये आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद करंट अफेयर से अगला क्वेश्चन आता है, किस भारतीय राज्य ने 2024 के पहले दिन 108 स्थानों पर एक साथ सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया? यानी कि गिनीज रिकॉर्ड किस राज्य ने बनाया है? ऑप्शन नंबर एक, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, कर्नाटक। तो जो 2024 का पहला दिन था उसमें एक 108 स्थानों पर जो सूर्य नमस्कार किया गया है वो किया गया है आपका गुजरात में, और ये गिनीज रिकॉर्ड में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड के रूप में दर्ज हो गया है। ब्रिक्स समूह की स्थापना सबसे पहले कब हुई थी और कौन से देश इसके संस्थापक थे? देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर ए है, बी है, सी है, तो इसके बारे में बता दूं आपको। जो ब्रिक्स ब्रिक्स सम्मेलन की जो स्थापना हुई थी, ब्रिक्स समूह की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपकी सबसे पहले 2006 में ब्राजील में। इसमें जो था ब्राजील, रूस, भारत और चीन था, लेकिन 2010 में इसमें जो है दक्षिणी अफ्रीका को भी शामिल कर लिया गया। तो 2006 में यहाँ पर ब्राजील, रूस और भारत, चीन के साथ जो है इसका गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन आता है आपका, 1 जनवरी 2024 को ब्रिक्स समूह में सम्मिलित होने वाले नए सदस्य कौन से हैं? तो ये है आपके अर्जेंटीना, ब्राजील, दक्षिण कोरिया, सॉरी दक्षिणी अफ्रीका, अगला मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। और इसके बाद सी है आपका मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, तुर्की या कनाडा, जापान, जर्मनी। तो जो 1 जनवरी को जो ब्रिक्स समूह में शामिल हो, हुए हैं तो उसको जो है कौन कौन से देश शामिल हुए हैं? तो वो हुए हैं आपके मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त राज्य अमीरात। और जो जो अरब जो जो ये ब्रिक्स समूह का जो विस्तार हुआ है तो इसे बोला गया है ब्रिक्स प्लस। इसे क्या बोलते हैं? BRICS plus. इसके बाद आपका आता है अगला क्वेश्चन, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? यानी जो सोलहवें वित्त आयोग बना है उसके अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? तो वो है आपका पहला ऑप्शन है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया, ऋतिक रंजनम पांडे, निर्मला सीतारमण, डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी। तो यहां पर मैं बता दूं ये पहले वित्त आयोग के उपाध्यक्ष थे और ये थे आपके डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया, और अब ये वर्तमान में क्या है, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बन गए हैं। अब सोलहवें वित्त आयोग में ऋतिक रंजनम पांडे की क्या भूमिका है? तो इनकी क्या भूमिका है, ये एक आईएएस अधिकारी हैं और इनकी भूमिका जो है अब जो है वित्त आयोग में सचिव की होने वाली है, यानी कि ये अब सचिव नियुक्त किए गए हैं सोलहवें वित्त आयोग में। तो ये अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इसरो द्वारा लॉन्च किए गए एक्सरे प्लोमेट्रिक सैटेलाइट का प्राथमिक उद्देश्य क्या है?
वायुमंडल स्थितियों का अध्ययन करना, ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण करना, अंतरिक्ष मामले की निगरानी करना, चंद्र सतह की विशेषताओं की जांच करना। तो इसका जो मुख्य उद्देश्य है आपका, इसरो ने जो लॉन्च किया है एक्सरे प्लोमेट्रिक सैटेलाइट, इसका मुख्य उद्देश्य है ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण करना। अगला क्वेश्चन अगली क्लास में आएगा। तो इन 10 क्वेश्चनों में से आपसे कितने आते थे कमेंट बॉक्स में जरूर हमें रिप्लाई दीजिए। रोजाना हम 10 क्वेश्चन करंट अफेयर से या जो आपके अर्थशास्त्र है, इतिहास है, जी जीके से जो भी क्वेश्चन बनते हैं, जो मतलब करंट में है, चाहे वो आर्थिक मुद्दा हो, चाहे वो आपका ऐतिहासिक कोई ऐसी घटना हो रही हो जो इतिहास बनने वाली हो, या आपका ज्योग्राफिकल मुद्दा हो कोई, या आपका कंप्यूटर से संबंधित हो, मतलब जो भी जीएसजी के करंट अफेयर से रिलेटेड होगा उसे मिलाकर हम ये क्लास चलाएंगे, धीरे धीरे विस्तृत करेंगे। जुड़िएगा हमारे साथ, अपना ज्ञान बढ़ाइएगा और हमें सहयोग दीजिएगा।